दोस्तों, शहर की आपाधापी से दूर कभी कभी आपको लगता होगा कि मैं भी किसानी कर लूं, लेकिन जब आप किसी किसान से बात करते हैं तो वो आपको बताते होंगे कि खेती के अंदर तो बहुत ही घाटा है और वहाँ आपकी उम्मीदों पे पानी फिर जाता है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे किसान से मिलवाने चाहता हूँ जो खेती भी करते हैं और खेती के साथ साथ agro tourism भी करते हैं। लेकिन अब ये agro tourism क्या है और वो कैसे खेती करते हैं और कैसे वो इसके अंदर सक्सेस हैं, तो चलिए मैं आज आपको मिलाता हूं शेर सिंह जी से। वो एक ऐसे प्रगतिशील किसान हैं जो खेती के साथ साथ agro tourism के अंदर भी काम कर रहे हैं। राम राम शेर सिंह जी।
राम राम साहब, राम राम साहब।
तो शेर सिंह जी, आप आज हमें ये बताएं कि आप एक किसान हैं और आप खेती के साथ साथ कुछ और भी नवाचार कर रहे हैं, तो वो नवाचार क्या है, किस तरह से आप करते हैं, ताकि हम हमारे दर्शकों को पता चल सके कि आपके खेत के अंदर लोग इतने आके रुकना क्यों चाहते हैं।
जी, मेरा काम मुख्य है वो नवाचार, खेती में नवाचार को लेकर है। और नवाचार छोटी खेती है और छोटा किसान हूँ मैं, तो मैं चाहता हूँ कि बड़े किसान के साथ मुकाबला किस तरह से करें। तो टेक्निकल खेती करते हुए मैं जब एक ऑर्गेनिक शुद्ध खेती कर रहा हूँ, मैं प्रकृति के अनुकूल कृषि कर रहा हूँ, तो उसी कृषि को मैं जब मेरे यहाँ सब्जियों का मुख्य काम है और इन्हीं सब्जियों को जब मैं लेकर बाजार की तब मेरे ग्राहकों की तरफ लेकर जाता हूँ चुनिंदा, तो उन ग्राहकों को मेरी एक सेवा है अलग प्रकार की, उसमें भी मेरा नवाचार है। मैं सब्जी देने के साथ साथ उनको मैं कैसे कर रहा हूँ खेती, शुद्ध खेती कैसी है मेरी, ऑर्गेनिक बिना रसायन के कैसी खेती है मेरी, वो दिखाने के लिए मैं महीने में एक विजिट किसानों का खेती पर करवाता हूँ। और उनकी भी जिज्ञासा है, इच्छा होती है उनके, तो खेत मेरे से जब दुकान पर सब्जी लेने आते हैं तो वो केवल पुरुष आते हैं, महिलाएं नहीं आती है। लेकिन मेरा और उनका खुद का कहना यह है कि हम फैमिली के साथ अगर आपका फार्म देखें, हमारे बच्चे भी अगर फार्म देखें तो किस तरह हो सकता है, और हम आपका फार्म देखते हुए फिर कुछ बच्चों को भी दिखाएं।
अच्छा, कुछ आपके यहाँ पे दिल्ली जैसे बड़े शहरों से भी लोग जो टूरिस्ट आते हैं इधर, खाटू श्याम वाले जो खाटू श्याम जी के दर्शन करना चाहते हैं, वो भी आपके इधर आ जाते हैं। तो ऐसा क्या है, आज आपके खेत के अंदर मैं भी आया हूँ, तो प्लीज़ मेरे को आप अपना खेत ज़रूर दिखाइए।
हाँ, मेरे खेत के साथ देखिए एक मेरा नवाचार है टूरिज्म का, एग्री टूरिज्म का, वो आप देखिए जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब खेती के साथ साथ ये मेरा नवाचार आप देखिए, जो एक छोटी सी जगह में आप देखिए ये मड हाउस बने हैं, कच्चे मिट्टी के बने हैं, इसमें कोई सीमेंट वगैरह वो इस्तेमाल नहीं किया गया है।
अच्छा अच्छा।
ईंट है, काली मिट्टी है और ये सरकंडे से बने हैं, बांस से बने हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ आने वाले जो किसान है, मेरे ग्राहक हैं, यहाँ टूरिज्म है जो सालासर और खाटू श्याम जी के लिए यहाँ विजिट में आते हैं।
चलिए दिखाएंगे एक बार।
अच्छा, तो ये आपने झोंपड़ी बना रखी है जो लोगों के लिए रुकने के लिए।
हाँ, ये जो दो मड हाउस बना रखे हैं गोल वाले झोंपे, ये तो कपल के लिए जो जोड़ा है, नवयुवका या अन्य कोई जो बुजुर्ग है उनके लिए ये है।
हम्म हम्म
और इनके अलावा फैमिली ग्रुप के जो ग्रुप में लोग आएंगे उनके लिए अलग है और बड़ी छान है।
हम्म हम्म हम्म
और जो ग्रुप में आते हैं या फैमिली के रूप में आते हैं उनके लिए अलग है। तो इन्हीं जो आने वाले लोग हैं उनकी इच्छाओं के अनुकूल ही ये आपने डेवलप किया है, पूरा फार्म किया है।
हम्म
और यहाँ रहने और खाने पीने की और सामने जो सब्जियों का है प्लॉट, उससे ही सब्जियाँ, यहाँ शुद्धिकरण मेन चीज़ है। और जो लोग आते हैं उनकी इच्छा भी होती है, वो एक सिटी से महानगर से ऊब चुके हैं और प्रदूषण से उनके हालात ख़राब है, बीमारी अनेक प्रकार की हो रही है। तो वो उन चीज़ों को एक उनका पहले जो सिस्टम था वो यहाँ आते ज़रूर हैं, वन डे एक ट्रिप जो करते हैं, सालासर खाटू श्याम जी जैन माता होते हुए सुबह आते हैं शाम को चले जाते हैं। लेकिन अब जो बदलाव आया उनमें एक प्रकार का बदलाव ये आया है कि वो यहाँ होम स्टे भी करना चाहते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अगर हाँ, अगर जी जी बिल्कुल उनकी इच्छा के अनुकूल अगर उनको कोई स्थान मिल जाए।
हाँ, रात को यहाँ रुक जाते होंगे और फिर अगले दिन दर्शन करने चले गए।
लेकिन उनको मैंने जब पूछता हूँ तो उनकी इच्छा ये होती है कि किसी किसान के खेत में रुके और वहीं खाएं शुद्ध, होटलों पर वो खाना नहीं चाहते।
हाँ, एक्चुअली
तो उसी हिसाब से ये मैंने डेवलप किया और डेवलप करके फिर यहाँ जो हरियाणा से जो ट्रैफिक आ रहा है ना, वो ट्रैफिक बहुत बढ़िया ट्रैफिक है।
हम्म हम्म
और वो कुछ लोगों को अब प्रचार प्रसार चल रहा है और कुछ मेरे ग्राहक भी हैं जो मेरी शुद्ध सब्जियां जो जाती है, फरीदाबाद जाती है, दिल्ली जाती है, जयपुर जाती है, जोधपुर जाती है, पूना तक जाती है। तो इन चीज़ों के लोगों के एक कड़ी है जो वो एक अलग प्रकार का समाज है और वो समाज के अनुकूल ही मैं काम कर रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म
कुछ उनकी सलाह से, कुछ मेरी सलाह से, तो मिलजुल कर काम कर।
हम्म। अच्छा, मैं यहाँ देख पा रहा हूँ कि आपने खाट लगा रखी है, ना कि कोई बेड नहीं लगा रखी है। तो ये ग्राहकों को कोई दिक्कत नहीं करती होंगी, क्योंकि ज़्यादातर आजकल यहाँ लग्जूरियस मेरे को कुछ खास नज़र नहीं आ रहा आपकी होटल में।
हाँ, लग्जरियस नहीं है। पहले मेरा जो मानना ये था कि हम पूरा देसी ही एक देहाती ठाट बाट से ही खाना और खिलाना, रहना सोना पूरा उसी शैली में करें।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन कुछ कुछ बदलाव अब धीरे धीरे समय के साथ जैसे जैसे ग्राहक आ रहे हैं उनकी इच्छाओं के अनुकूल धीरे धीरे बदलाव होगा।
हाँ, उनकी टीम क्या हो गया।
लेकिन फिलहाल पुराना सिस्टम है, वही मूंज के खाट है, वही गुदड़ है और वही तकिया वगैरह सोरिया, वही सेम सिस्टम है जी।
हम्म। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और भी देखते हैं।
तो
अच्छा, आपने ये यहाँ पे ये क्या बना रखा है?
ये एक हर्षनाथ का स्ट्रक्चर है, स्कल्पचर है जो अपने गांव का है, मैं गांव खोरी गांव से हूँ, तो ये वहाँ एक हर्षनाथ फाड़ी है बनी है।
अच्छा।
तो इसका मुख्य मेरा उद्देश्य जो है वो पानी को लेकर, वाटर शेड को लेकर है, जो मैंने ये बनाया है।
टूरिस्ट।
और यहाँ झरना वगैरह वो पूरा डेवलप करूँगा मैं धीरे धीरे समय के साथ साथ।
ये हर्षनाथ की पहाड़ी तो टूरिस्ट प्लेस यहाँ पे काफ़ी तीर्थ स्थान है, यहाँ पे काफ़ी लोग आते हैं जो सालासर और खाटू श्याम जी जो लोग आते हैं।
हाँ, जो खाटू श्याम जी से जो आते हैं लोग, खाटू श्याम जी के लिए जो हरियाणा वगैरह से आते हैं, वो उनकी कुल देवी के हिसाब से आते हैं। खाटू श्याम जी के जो भक्त हैं वो उस हिसाब से आते हैं।
अच्छा अच्छा।
और भेरूजी के जो लोग आते हैं तो खाटू श्याम जीण माता को जब दर्शन करते हैं तो खाटू अपना भेरूजी हर्षनाथ है वो अधूरा उनकी यात्रा रहती है, इसलिए वो हर्षनाथ भी आते हैं।
अच्छा, तो ये आपने पूरा एक मॉडल बना रखा है इसका।
मैंने एक मॉडल बनाया है और इस मॉडल को मैं अभी डेवलप, अभी 30-35% काम बाकी है, वो भी जल्द ही कर दूंगा मैं।
अच्छा, ये जो काफ़ी छायादार पेड़ है, ये किस किस्म के पेड़ है?
देखो वही बात है, परंपरागत कृषि थी पहले वाले अपने बुजुर्गों की, वो सिर्फ बम्बूल, खेजड़ी और झिंझाई जानते थे।
हाँ।
लेकिन अभी नवाचार और समय के साथ में है ना, ये यहाँ देखिए आप, बादाम है 2 प्रकार की, जामुन 3 प्रकार के हैं, सीताफल है, चीकू है 3-3 4-4 प्रकार के।
अच्छा।
यानी कहने का मतलब यह है लीची वगैरह, कटहल, आम 13 प्रकार की वैरायटी है, 4 प्रकार की केरी है, तो सभी प्रकार के पेड़ पौधे यहाँ है।
अच्छा, आपने सेव भी लगा रखी है।
सेब 3 प्रकार की लगा रखी है।
rajasthan के अंदर सेव ऐसे कोई सोच नहीं सकता, और ये बादाम भी लोग ऐसे सोच नहीं सकते कि यहाँ rajasthan के अंदर लगी हो।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यही तो है कि प्रकृति के अनुकूल खेती करेंगे और इसमें कार्बन की मात्रा बढ़ाकर देसी गौ माता को लेते हुए जो खेती करेंगे तो ये सब कुछ कामयाब है जी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये यहाँ पर
यह सीताफल है और ये एक अपने टूरिज्म को सपोर्ट करते हुए एक डिजाइन बना दी पौधों की, तो पौधे भी बचेंगे और अपने एक सुंदरता भी आएगी और इसका भी सदुपयोग और नवाचार होगा।
अच्छा अच्छा। और ये यहाँ पे आपने क्या फार्म पॉन्ड बना रखा है, स्विमिंग पूल है?
और नहीं नहीं, ये फार्म पॉन्ड है, जैसे वर्षा जल है ना, उसको संरक्षित करने के लिए, स्टोर करने के लिए और फिर खेती में काम में ले लें, तो एक नवाचार है। ये गवर्नमेंट की स्कीम है, इसका भी फायदा ले और इसमें एक नवाचार कर दिया। ये टूरिज्म है,
अच्छा, ये आपने यहाँ पे एक तरह से ये,
ये नाव का रूप दे दिया मैंने, है ना, इसके ड्रम लगा दिए नीचे और ये फंटे लगा कर एक तैयार कर दी, तो आराम से शाम को इसमें बैठे।
अच्छा अच्छा।
और ये सीन हर्षनाथ का महादेव का बढ़िया है, लोकेशन अच्छी है और ये पानी है, इसका भी सदुपयोग खेती में हो रहा है और बिल्कुल बरसात का है और ये खेती में हो जाएगा और ये आमदनी का स्रोत इसके ऊपर जहाज बनाकर, तो इसमें यहाँ आने वाले जो ग्राहक हैं रुकते हैं, चाय पीते हैं, तो वो चार्जेबल अपने एक आमदनी का स्रोत नवाचार है
यही पानी खेतों में चला जाता होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे और दिखाइए।
जी।
अच्छा, सब्जियां आप कौन कौन सी सब्जियां यहाँ पे उगाते हैं?
सब्जियां सीजनेबल और देसी सीड बैंक अपना है, उसी के आधार पर पूरा देसी सब्जियों का ही काम है जो यहीं खपत होती है, और बाहर भी जो मांग है उनको मैं पूर्ति करता हूँ और यहाँ भी अपनी खपत हो जाती है।
हम्म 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 हम्म। और
मंडी का कोई काम नहीं है, पूरा का पूरा यहाँ से ही।
अच्छा, तो यहाँ पे जब आप सब्जियाँ वगैरह सब यहीं बनाते हो तो जो बाहर से लोग आते हैं तो वो क्या यहाँ पे खुद ही सब्जी तोड़ के खुद ही बनाते हैं, वो कैसे करते हैं? या आप लोग उनको जैसे होटलों में होता है ऑर्डर कर दिया, बना के आ गया खाना?
इसमें दो प्रकार से है।
हम्म
कोई भी फैमिली अगर बाहर से आ रही है यहाँ रहने के लिए तो एक तो ऑर्डर देख के बनवाती है, लेकिन ऑर्डर का मतलब इच्छा उनकी नहीं, खाना तो हम जो है हमारा राजस्थानी खाना शेखावाटी का वो खाना खिलाएंगे।
हम्म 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 हम्म
लेकिन अगर कोई फैमिली आती है कि हमें सामान दे दें और बनाएंगे हम, तो वो स्वतंत्र है, उनको लिए सामान हम उपलब्ध करवाते हैं, बनाते हैं वो खुद है।
हम्म हम्म।
इसी भी व्यवस्था है यहाँ और हम बनाकर भी खिलाते हैं।
अच्छा, ये इस तरफ।
हाँ हाँ, और इसके साथ साथ में क्या है कि इसी चीज़ को देखते हुए हमने जो चीज़ खाने के लिए कर रखी है तो अपना ये सिस्टम है, हम नीचे ही बिठाकर खाना खिलाते हैं।
हाँ, कौन सा डाला? हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ये।
अपने बाजोड़ चौकी जो पुरानी हमारी संस्कृति है वैदिक, उसी हिसाब से बनाना है और वो ही सेम चीज़ है जो बनाने की है।
हम्म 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 हम्म। उसी हिसाब से यहाँ से बना देते।
अभी किचन देखेंगे हम और उसी किचन में किस तरह बनाते हैं क्या है, और मेन जो चीज़ें हैं वो पूरी व्यवस्था नीचे बिठाकर ही है फिलहाल तो, लेकिन आगे आगे डेवलप होगी।
हम्म
कुछ बूढ़े बुजुर्ग हैं उनको तकलीफ होती है तो आगे सुविधाएं थोड़ी थोड़ी बदलाव में भी आएगी।
हम्म हम्म हम्म। एक बार।
ये अपना जो चूल्हा है ये पुराना चूल्हा है, इसमें आग यहाँ जलाते हैं तो ये दोनों चूल्हे चलते हैं और धुआं ये बाहर अपने आप जाता है ऊंचाई पर, तो कार्बन डाइऑक्साइड के हिसाब से वो दबाव से बाहर चला जाता है और ये दोनों चूल्हे बराबर समान चलते हैं।
हाँ हाँ। अच्छा। हम्म हम्म
और यहाँ अगर आग जलते हैं तो ये खाना पकाने के लिए तो ये है ही, इसमें अगर बाटी हमें लेनी है, बाटी बनानी है तो हम ये चद्दर निकाल देते हैं।
हम्म
ये चद्दर निकालने पर फिर आग जलाते हैं तो नीचे बाटी छिक जाएगी, ऊपर खाना पक जाएगा। और खाना सिर्फ चार चीज़ हम काम में लेते हैं, एक तो कांसी खिलाने के थाली वगैरह बाट के वो कांसी की है, हाँ, और पकाने के लिए लोहा और पीतल है, और कुछ काम में लेने के लिए जो पकाने के लिए मिट्टी के जो हांडी है, कुंडा वगैरह ये है।
हम्म हम्म। कांसी के बर्तन। हम्म। ये मिट्टी के बर्तन।
तो इसमें हम चार ही धातु है, मिट्टी, लोहा और पीतल और कांसी।
हम्म।
तो ये चार ही चीज़ों पर हम खाना खिलाते हैं यहाँ। देखो ये यहाँ जो सब्जियाँ लग रही है ना अपने फार्म में, तो ये जैसे बिंताक का है, ये धनिया है, वो मेथी है, तो नाश्ते में और सब्जियों में जो चल रहा है ये लहसुन है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
इसके अलावा उस तरफ मटर है, टमाटर है और देसी बिंताक का उस तरफ है अलग, और इस तरफ प्याज आल वगैरह है, पालक लगा है, तो अलग हर एक एक महीने के गैप से लगते हैं यहाँ।
हम्म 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 हम्म
हर महीने एक गैप बाद एक एक महीने बाद में जो सब्जियां छठ 12 महीना चलती रहती है, सीजनेबल सब्जियां।
हम्म। सीजनेबल सब्जियाँ यहीं से आप यहीं से निकालो, ताज़ा बनाओ और ताज़ा खाओ, यहीं।
यहीं से ही ताज़ा बस यहीं तोड़ो और यहीं खाओ, पर सामने सब पूरा काम है वो ईमानदारी से सामने ही हो रहा है। तोड़ा तुड़ाई है, बनाने का काम है, पूरा काम यहीं हो रहा है।
ये जो आपने पीछे झोंपड़ियाँ बना रखी है, ये पूरी गोबर से लेपी हुई है।
पूरी गोबर से है, ये गाय का गोबर और काली मिट्टी अपने जो तालाब की होती है वो चिकनी मिट्टी वही काम में ले रहे हैं, और मिट्टी में चिना हुआ है और ये अपने सरकंडे से बना है पूरा।
हाँ हाँ।
तो इसमें नवाचार देना, ये जैसे ये पेड़ देखो आप, देखो लीचियों के पेड़ है ये, हाँ ये लीची के हैं सब जो भी हैं।
अच्छा।
ये सेब है, ये रेड एप्पल का है, ये पीछे आप देख रहे हो ये अंजीर है देसी, और ये जो देख रहे हैं ये अंजीर डायना अंजीर है जो ग्राफ्टेड अंजीर आ रही है वर्तमान में।
हम्म
और इस तरफ देख रहे हैं तो ये है ग्रीन एप्पल, ये ग्रीन एप्पल का है, ये अर्जुन का पेड़ है।
हम्म
ये जितने भी चीज़ें हैं वो सब डेमो के हिसाब से 10-10 15-15 पेड़ लगाए हुए हैं। आम के ज़्यादा है, जो 127-28 पेड़ है उसमें 13 वेराइटी आम की है, 4 केरी की है, तो वो ज़्यादा है कह सकते हैं, वो बागवानी है।
हम्म हम्म
बाकी 10-10 10-10 15-15 8-8 पेड़ लगे हुए हैं।
सभी लगे।
हाँ तो देखो इसके साथ सब्जियों का जो डेमो कर रहा हूँ ना मैं, इसके साथ एक महीने के गैप दे देकर जो 4 स्टेप में सब्जियाँ हैं यहाँ, तो ये फोर्थ सब्जी है।
हम्म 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 हम्म।
फर्स्ट सेकंड थर्ड तो आप देख चुके हैं, ये फोर्थ सब्जी है जो अभी नई ताज़ा लगी है।
अच्छा, ये यहाँ पे। हम्म। अच्छा, क्या लगा रखा आपने?
ये लगा रखा है पालक, ये पालक लगा रखा है, पहाड़ी पालक है, तो इसके पत्ते और आयरन और स्वास्थ्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूरा देसी है।
अच्छा, ये पालक है। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
और यहाँ जो लगा है वो एक यहाँ नहीं लगता है, शिंगरे होता है, पंजाबी सब्जी होती है, वो लगा रखे हैं उस तरफ ना, हाँ ये पेड़ों के पास पास।
अच्छा, ये जो ये खड्डे के अंदर जो है ये। हम्म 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 हम्म
और उस तरफ जो आलू है, मूली दिख रहे हैं आप, सोगरी भी है, और उस तरफ मेथी है और गोभी है, हाँ पत्ता गोभी फूल गोभी दोनों, वो धनिया है, आगे प्याज है, आल है।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो लगभग 8-10 प्रकार की यहाँ सब्जियाँ हैं। तो ये अलग अलग सब, ये जो पौधे देख रहे हैं आप, ये आम की कम से कम 4 वेराइटी है, और 4 वेराइटी के इनकी जो हाइट ये पूरा देख रहे हैं आप, ये मात्र 24 महीने के हैं, और 24 महीने भी 2 पौधे ऐसे हैं जिनके आम लग चुके थे, ये मात्र 24 महीने के हैं।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
और ये एक पौधा जो देख रहे हैं ये 12 महीने का है, जो एक जल गया था और जलने पर मैंने पिछले साल जो लगाया वो ये केवल 12 महीने का है।
हम्म हम्म।
ये पौधा 12 महीने का है, 12 महीने का पौधा है, और ये सब 24 महीने के हैं, ये 2 साल के हैं और ये 1 साल का है।
कौन सा ये सिर्फ 12 महीने का पौधा ही है?
तो आप देख सकते हैं कि ज़मीन को अगर जीवित और प्रकृति के अनुकूल और देसी गौ माता के हिसाब से खेती करें तो ये आप परिणाम पा सकते हैं, कोई भी हो।
हम्म हम्म। तो देखा आपने किस प्रकार से एक किसान किसानी के साथ साथ में एक agro tourism कर सकता है और लोगों को ग्रामीण परिवेश की लाइफस्टाइल को भी आपको दे सकते हैं। तो अगर आपको भी इनके यहाँ पे आना है तो ये है ज़िला पड़ता है यहाँ पे sikar, और अगर आप सालासर बालाजी और या खाटू श्याम जी आ रहे हैं तो ये आपके रास्ते के अंदर ही पड़ता है। अगर आपको ग्रामीण परिवेश के अंदर जीना है, अगर आपको लगता है कि शहर की आपाधापी से दूर आपको कहीं रुकना है, गांव के माहौल में रुकना है, खेती करनी है, तो आप Sher Singh जी से संपर्क कर सकते हैं। Sher Singh जी का नंबर और यहाँ की गूगल लोकेशन यहाँ डिस्क्रिप्शन के अंदर आप देख सकते हैं। धन्यवाद।